मैं आपको एक पहेली बताता हूँ। ये चित्र देखिए। यहाँ इन कतारों में पंछी बैठे हैं। हर एक कतार में बैठे पंछियों की संख्या समान है। मुझे एक मिनट में पंछियों की संख्या बताइए। कितने सारे पंछी दिख रहे हैं? गौर से देखिए, आपको क्या दिख रहा है? एक कतार में कितने पंछी हैं? एक कतार में सोलह पंछी हैं। हर एक कतार में पंछियों की संख्या समान है। ऐसी कितनी कतारें हैं? कुल मिला के पाँच कतारें हैं। यानी इस चित्र में सोलह पंछी पाँच बार आए हैं। अभी मुझे बताइए, कुल मिला के कितने पंछी हैं इस चित्र में? बराबर सोलह गुना पाँच बराबर अस्सी पंछी। अभी यह मौखिक उदाहरण हुआ। आपको अगर बड़ी संख्या दी तो गुणन कर सकोगे ना? अभी एक नया उदाहरण देखेंगे। समझ लीजिए, एक बगीचे में एक कतार में छियालीस चीकू के पेड़ हैं। ऐसी तिरपन कतारें हैं। अब उस बगीचे में चीकू के कितने पेड़ होंगे? एक चतुष्कोण में हम रचना करेंगे। चालीस गुना पचास, दो हज़ार। छः गुना पचास, तीन सौ। चालीस गुना तीन, एक सौ बीस। छः गुना तीन, अठारह। अभी कुल मिला के बताता हूँ। दो हज़ार अधिक तीन सौ अधिक एक सौ बीस अधिक अठारह बराबर दो हज़ार चार सौ अड़तीस पेड़ हैं। छियालीस गुना तीन बराबर एक सौ अड़तीस। बाद में छियालीस को पचास से गुणन किया, बराबर दो हज़ार चार सौ अड़तीस पेड़ हैं। अभी प्राणियों को कितने पांव होंगे ये बताइए। 203 बिल्लियाँ हैं। एक बिल्ली के चार पांव तो 203 बिल्लियों के कितने पांव होंगे? 203 बिल्लियाँ गुना चार पांव बराबर 812 पांव। और एक आध गुणन का उदाहरण सूझता है? हाँ, मुझे सूझा है, मैं आपको बताता हूँ। नाट्यगृह, वहाँ सब कुछ होता है। कुर्सियाँ, कुछ खड़ी तो कुछ अड़ी कतारें। अभी इस जानकारी का उपयोजन करके शाब्दिक उदाहरण बना सकते हैं क्या?
एक नाट्यगृह में एक आड़ी कतार में 40 कुर्सियाँ हैं तो 35 अड़े कतारों में कितनी कुर्सियाँ होंगी? इस उदाहरण में कुछ ना कुछ रहता है ना? अभी तक कौन सी जानकारी साथ में देना उचित रहेगा? हर एक अड़े कतार में समान संख्या में कुर्सियाँ हैं। यह जानकारी दिए बिना हम जवाब नहीं प्राप्त कर सकेंगे। यह महत्वपूर्ण है। हर एक कतार में 40 कुर्सियाँ गुना 35। जब हमने 35 ऊपर और 40 नीचे लिखा तो गुणन सुलभ होगा। 35 गुना 40, पहले शून्य से गुणन कीजिए तो शून्य शून्य, और उसके बाद चार से गुणन किया तो 140, कुल मिला के 1400। तो 1400 कुर्सियाँ उस नाट्यगृह में होंगी। आज दुकान से माँ ने शक्कर लाई। छह किलो शक्कर सत्तावन रुपए को थी। अभी कितने पैसे देने पड़ेंगे? सत्तावन गुना छह। माँ ने दुकानदार को पांच सौ रुपए दिए। दुकानदार माँ को पैसे वापस देगा क्या? हाँ जरूर। क्यों? अभी शक्कर के तीन सौ बयालीस रुपए हुए और माँ ने पांच सौ रुपए दिए। इस कारण बाकी पैसे दुकानदार से माँ को वापस दिए जाएंगे। वह दुकानदार माँ को कितने पैसे वापस देगा? पांच सौ ऋण तीन सौ बयालीस बराबर एक सौ अट्ठावन रुपए, यानी एक सौ अट्ठावन रुपए वह दुकानदार माँ को वापस देगा। यानी माँ ने उस दुकानदार को तीन सौ बयालीस रुपए दिए। इस तरह हम गुणन के और उदाहरण देख सकते हैं। एक अंडे के ट्रे में चौसठ अंडे, तो ऐसे तीस ट्रे में कितने अंडे होंगे? आइए अभ्यास के लिए कुछ उदाहरण लेते हैं। कपड़े की दुकान में कपड़े या साड़ी, पेट्रोल पंप पर पेट्रोल या डीजल, किराने की दुकान। कुछ शाब्दिक प्रश्न बनाएं। एक साड़ी की कीमत नौ सौ अट्ठानवे रुपए, तो ऐसे 24 साड़ियों की कीमत कितनी होगी? हमने क्या सीखा? गुणन यानी उसी संख्या का बार बार जोड़। पांच अधिक पांच अधिक पांच अधिक पांच अधिक पांच अधिक पांच अधिक पांच, सात बार पांच का मतलब सात गुना पांच बराबर पैंतीस। हमने एक से गुणन किया तो उत्तर भी वही आएगा। पांच गुना एक बराबर पांच तथा सात गुना एक बराबर सात। गुणन करने के बाद जवाब मूल संख्या से कितना बड़ा है?
पाँच गुना दो बराबर दस। दस यह संख्या पाँच और दो इनसे बड़ी है। शून्य से गुणन किया तो जवाब शून्य होता है। पाँच गुना शून्य बराबर शून्य, छह गुना शून्य बराबर शून्य। स्वाध्याय। एक साड़ी नौ सौ अट्ठावन रुपए में तो अट्ठाईस साड़ियों की कीमत कितनी होगी? एक लीटर पेट्रोल की कीमत एक सौ पाँच रुपए तो 16 लीटर पेट्रोल के लिए कितने पैसे देने पड़ेंगे? प्रति मीटर कपड़े की कीमत एक सौ पंद्रह रुपए तो चार मीटर कपड़े की कीमत क्या होगी? एक किलो गेहूँ की कीमत छत्तीस रुपए तो पंद्रह किलो गेहूँ की कीमत क्या होगी?